How to share your location on Google Maps with the help of Google Maps. यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि हम कभी आउट ऑफ ट्रैवल करते हैं तो ऐसे केसेस में कभी-कभी हमारी फैमिली हमारे लिए वरीड होती है कि हम यहाँ पे जहाँ पे भी गए हैं वहाँ पे सेफ़ है कि नहीं। तो ऐसे केसेस में आप अगर अपने फैमिली के साथ में अपना लाइफ और करंट लोकेशन शेयर करना चाहते हैं गूगल मैप का यूज़ करके, so this will help you out. तो यहाँ पे आपको मैं एक बात बता दूँ, इस, इस मेथड का यूज़ आप और भी पर्पस के लिए कर सकते हैं। इवन किसी किसकी एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए, किसी भी पार्टनर के एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए, लेकिन यहाँ पे इस पर्पस का आपको रॉन्ग चीज़ के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आपके फैमिली के लिए आप अपने लोकेशन को शेयर करना चाहते हैं तो आप इस मेथड का ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको टॉप में जाना है, थ्री डॉट और वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लोकेशन शेयरिंग का। तो लेट्स क्लिक ऑन इट. जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको यहाँ पे डाउन साइड में जाना है, गेट स्टार्टेड बटन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट आपको जो ऑप्शन है वो आपको अलग दिखेगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ पे आप अपने लोकेशन को कितने दिन तक शेयर करवाना चाहते हैं, ट्रैक करवाना चाहते हैं, यहाँ पे आप मैक्स टू मैक्स तीन दिन तक लोकेशन आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। या लेकिन उसके बाद भी अगर आप फॉर एग्जांपल वन मंथ के लिए, टू मंथ के लिए, या तो आगे भी अगर कंटिन्यूसली आप अपने लोकेशन को ट्रैक करवाना चाहते हैं तो ऐसे केसेस में आप यहाँ पे डाउन साइड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं until you turn this off. तो इसके बाद जब तक आप इस ऑप्शन को ऑफ नहीं करेंगे तब तक आपका लोकेशन कोई भी ईजिली ट्रैक कर सकता है। तो ऐसे केसेस में अपने फैमिली के साथ में लोकेशन शेयर करने के लिए आप यहाँ पे कोई भी और शेयरिंग प्लेटफॉर्म का यूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे बेटर है कि आप व्हाट्सअप का यूज़ करिए, व्हाट्सअप पे अपने लाइव लोकेशन को सेंड करिए अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में। तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करना है जिसके साथ में आप अपना लोकेशन को शेयर करना चाहते हैं और यहाँ पे आप ये वीडियो जो लिंक है ये शेयर हो जाएगा। उसके बाद जो उस पर्सन के व्हाट्सअप अकाउंट में आपने शेयर किया है वो यहाँ पे सिंपली लिंक पे क्लिक करेगा तो वहाँ पे फिर आपको पता चल जाएगा उस पर्सन को आपका लाइफ और करंट लोकेशन, that's it. तो उसके बाद साथ ही में आपको ये यहाँ पे ये भी पता चलेगा उनको कि आपके मोबाइल की बैटरी कितनी है और आप कौन से लोकेशन में लाइव हो, आपके नियर बाय में प्लेसेस कौन से हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप गूगल मैप का यूज़ कर सकते हैं लोकेशन शेयर करने के लिए।